स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। और आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए एक बहुत सस्ता बजट अपग्रेड, जिसके लिए हमारे पास है एच एटी वन का मदरबोर्ड और i5 fourth generation का Processor. तो बढ़ते हैं बिल्ड की ओर और, देखते हैं कौन से कंपोनेंट इसके ठीक थे जिसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं नए बिल्ड के अंदर, जिससे आप अपने पीसी को और भी ज़्यादा एफिशिएंट बना सकते हो कम से कम खर्चे के साथ। तो अपग्रेड की शुरुआत होती है इस पीसी से, जिसका मदरबोर्ड ख़राब हो चुका था, जिसमें लगा था एच पचपन मदरबोर्ड, जिसमें सपोर्ट होते हैं मोस्टली फर्स्ट जनरेशन के प्रोसेसर्स, जहां इसके अंदर लगा हुआ था आई थ्री फर्स्ट जनरेशन का Processor. तो खैर इसका Processor इसके मालिक के पास है और अभी हमारे पास है कैबिनेट जिसके अंदर उसकी पावर सप्लाई लगी हुई है। तो फिलहाल हमने सारे मदरबोर्ड के पोर्ट खोल लिए और अब हमें अनलॉक करना है इस मदरबोर्ड को इस कैबिनेट से। तो मदरबोर्ड के चारों तरफ लगे सारे पेचों को खोलने के बाद मदरबोर्ड हम बाहर निकाल लेते हैं। तो इस मदरबोर्ड में लगा हुआ है चार जी बी का D D R three RAM, जिसको हम इस्तेमाल करेंगे नए बिल्ड के अंदर। तो पुराने आईओ शील्ड को निकालने के बाद एक काम और रह जाता है, जो है सफाई इस कैबिनेट की, ताकि नया मदरबोर्ड पुराना मान जाए। तो चलिए अब करते हैं अनबॉक्स नए मदरबोर्ड को, जो है लैप केयर का H eighty one motherboard, जो एक हाइब्रिड मदरबोर्ड है। और ये हाइब्रिड मदरबोर्ड क्या होता है, चलिए देखते हैं। तो इस मदरबोर्ड को अनबॉक्स करने के बाद हमें इसमें मिलता है आईओ शील्ड और SATA केबल और साथ में ये मदरबोर्ड। तो आप देख सकते हैं इस मदरबोर्ड में लगने वाले सारे पोर्ट्स। और ये हाइब्रिड इसलिए क्योंकि इसमें वो पोर्ट मिलता है आपको जो नॉर्मली आपको इस जनरेशन के मदरबोर्ड के साथ नहीं मिलने चाहिए थे, जैसे ये N V M E S S D slot, और साथ ही इसमें आपको मिलते हैं छः यू एस बी पोर्ट, दो डिस्प्ले पोर्ट जिसमें एक एच डी एम आई और एक बी जी ए। और अब आगे बढ़ते हैं इस Processor की ओर, जो है आपका i5 fourth generation processor. और इस पे किया हुआ ऑटोग्राफ इंटेल के मालिक ने नहीं किया। तो बात कुछ ऐसे कि इंटेल के ये लाइनअप वाले Processor इंटेल ने डिसकंटिन्यू कर दिया है, जहां आपके Processor मिलेंगे अब सिर्फ सेकंड हैंड Processor बेचने वाले के ऑटोग्राफ के साथ, जो अश्योर करता है पूरे एक महीने की वारंटी। मतलब अगर बाय चांस इस Processor में कोई दिक्कत आ जाए तो। तो अब इस Processor को लगाते हैं इसकी सही जगह पर, जो है इसका H eighty one motherboard, जिसको आपको इस तरह से लगाना है अगर आपके Processor के ऊपर की प्रिंटिंग मिट गई हो तो। तो ट्रायंगल हमेशा नीचे की तरफ रहना चाहिए। तो अब कस देते हैं इस Processor को इस मदरबोर्ड में और बढ़ते हैं आगे। और अब बारी इस रैम की, जिसको हमने नया नहीं खरीदा, ये पुराना ही है जो यूज़र का पहले यूज़ किया हुआ था। तो आगे रखते हैं कुछ हीट पेस्ट इस Processor के ऊपर और लगाते हैं इसका फैन, जिसको थोड़ा सा कसना पड़ेगा अपनी उंगली के प्रेशर के साथ। और ये फ़ैन भी नया नहीं था, पहले का ही था, जिसको आप कनेक्ट कर लेते हैं मदरबोर्ड के साथ और बढ़ते हैं अपने कैबिनेट की ओर, जिसमें हमें इस मदरबोर्ड को फिक्स करना है। तो उसके लिए पहले तैयार करते हैं अपने आईओ शील्ड को, और आईओ शील्ड लगाने के बाद अब रखते हैं इसे मदरबोर्ड को और अपनी कलाइयों का बेहतरीन इस्तेमाल करते हुए कस देते हैं सारे पेचों को। तो अब इसके बाद अगला स्टेप होगा सारे कनेक्शन दोबारा लगाना, जिसमें शुरुआत होगी पहले मदरबोर्ड की पावर सप्लाई के साथ और फिर कैबिनेट के कनेक्शन मदरबोर्ड के साथ। और अब कनेक्ट करते हैं SATA केबल के साथ इसके SSD को, जो है ब्लू फेदर कंपनी की SSD, जो वैसे शायद एक नई कंपनी है जिसके बारे में कोई आइडिया नहीं है। और ये SATA पोर्ट कनेक्ट करने के बाद जादू, और आप देख पाते हैं सिस्टम चालू हो रहा है क्योंकि इसमें हो रहा है विंडो इंस्टॉल, जिसकी स्पीड एक हार्ड डिस्क के कंपैरिजन में काफ़ी स्मूथ और बेहतरीन है। तो वैसे दो रीज़न थे लैपकेयर के मदरबोर्ड खरीदने के पीछे। पहला, इसमें आपको मिलती है तीन साल की वारंटी, और दूसरा NVMe स्लॉट। तो जहां हम कस्टमर के बजट के हिसाब से इसमें NVMe SSD नहीं लगा पाए, पर इस मदरबोर्ड के साथ एक NVMe SSD लगाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था। पर खैर जो भी हो, इस सब मेथड के साथ आप भी अपग्रेड कर सकते हैं अपने पीसी को कम से कम बजट में, बिल्कुल इसी तरह हमें कॉपी करते हुए। तो इस बिल्ड में हमने इस्तेमाल किया H81 motherboard, जो सपोर्ट करता है फोर्थ और फिफ्थ जनरेशन के इंटेल प्रोसेसर्स को। तो अब इस बारे में आपका क्या सोचना है, अपने विचार में नीचे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूले। इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूले। तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye and have a nice day.